Hello doston, मैं श्री अपने चैनल Shri D Foods में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। तो आप लोग मूली तो खाते ही होंगे और इस टाइम मूलियाँ तो भर भर के आ रही हैं, क्योंकि इस टाइम मूली का सीज़न है। तो आप लोग मूली खाते होंगे, उसके पत्तों को उठाकर फेंक देते होंगे, पर आपको शायद पता नहीं है कि मूली के पत्ते कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, खास करके हमारे kidney stone के लिए। अगर जिस किसी को किडनी में स्टोन है, अगर वो मूली के पत्तों की सब्जी से पंद्रह दिन खा ले और पानी पी ले भरपूर, तो उसके जो उसकी जो किडनी के जो स्टोन होता है वो बाहर निकल जाता है। उसके अलावा अगर आपको शुगर है तो आप क्या करिए, मूली के पत्तों की सब्जी आप पर डे दोपहर में अपने लंच में आप लोग लीजिए, तो आपका क्या होगा, आपका शुगर एकदम बिल्कुल कंट्रोल रहेगा। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है मूली के पत्ते और मूली के पत्तों को आपको काटना है, ठीक है। और उसके जो ऊपर के डंठल होते हैं उनको तोड़ लेना है। आगे से आप लोग कभी भी मूली के पत्तों को फेंकिएगा नहीं, क्योंकि मूली के पत्तों में बहुत ही ज़्यादा फास्फोरस और मिनरल्स होते हैं, विटामिन एकदम भरपूर होता है, भर भर के होता है। इसलिए कभी भी कभी भी, और इसका टेस्ट तो अमेजिंग आता है इसकी सब्जी का, ठीक है। तो कभी भी आप, आप मूली के पत्तों को मत फेंकिएगा, खास करके जिनको, जिनके यहाँ भी किडनी में स्टोन या फिर शुगर वगैरह की समस्या है, या फिर आपका पेट नहीं साफ हो रहा, आपको कब्ज वगैरह हुआ है, तो आप लोग कभी भी इन सब्जियों को फेंकिए मत। इसके पत्तों को आप क्या करिए, इसको काट के और धुल दीजिए। आप पहले काटने से पहले भी धुलिए और काटने के बाद भी वो, इसलिए क्योंकि अगर आप काटने के बाद नहीं धुल लेंगे ना, तो इसमें बहुत सारे जो मूली जब हमारी उगाई जाती है ना, तो उसमें बहुत सारे कीटनाशक दवाएं डाली जाती हैं, तो उसकी स्मेल इसमें रह जाती है। इसलिए आपको काटने के बाद भी इसको कम से कम तीन चार पानी अच्छे से धुलना है। उसके बाद से आपके पास जो भी छोटी बड़ी जो भी कढ़ाई हो वो रख लीजिए आप गैस पे, और उसमें डाल दीजिए देसी घी। ध्यान रखिएगा कि ये सब्जी देसी घी में बनती है, सरसों के तेल में सब्जी को मत बनाइएगा, नहीं तो ये सब्जी कड़वी हो जाएगी। और इसमें पड़ता है पंचफोरन और जीरा और हींग। ध्यान रखिएगा इसमें पंचफोरन जरूर पड़ता है, पंचफोरन का टेस्ट इसमें अमेजिंग आता है। उसके बाद से आपको जीरा और हींग इसमें ऐड करना है। आपको कर देना है इसमें ऐड हरी मिर्च, आप लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद से इसमें ऐड कर देना है आपको हरी प्याज, या फिर आप नॉर्मल प्याज भी ऐड कर सकते हैं। आप इसमें कुछ लोग इसमें लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च भी डाल देते हैं, पर इसकी पौष्टिकता ख़त्म हो जाती है। मैं जहाँ तक मैंने, मैंने देखा है कि जब भी इन सब्जियों को बनाया जाता है तो लाल मिर्च वगैरह का कम आप प्रयोग करो, ज़्यादा बेहतर है। और ख़ास करके मसाले तो बिल्कुल नहीं ऐड करना किसी भी हरी सब्जियों में। अब आपको कटी हुई एक मूली ऐड करनी है और उसके बाद से इन पत्तों को ऐड कर देना है। सिर्फ मुश्किल से पाँच से छः मिनट लेते हैं पत्ते पकने में, और बहुत ही ज़्यादा delicious सब्जी बनकर रेडी होती है। और इसमें बहुत सारे मसाले और झंझट भी नहीं करने पड़ते, बहुत ही नाम मात्र का थोड़ा सा इसमें नमक डालना होता है। और उसके बाद से हल्दी इसलिए डाली जाती है क्योंकि बगैर हल्दी का खाना बनाना अशुभ होता है।
आप चाहो तो हल्दी को स्किप भी कर सकते हो, जिनके यहाँ ऐसा कुछ नहीं है कि बगैर हल्दी का खाना बनाना सुबह। जैसे हम लोगों का क्या है ना कि किसी भी खाने में आपको हल्दी डालनी पड़ेगी, जो भी सब्जियां अगर आप घर वालों के लिए बना रहे हैं, अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं खास करके, तो आपको क्या करना है, हल्की सी हल्दी डालनी होती है, नहीं तो अशुभ माना जाता है। तो चलिए शुभ अशुभ की बातें हम छोड़ते हैं और अपनी सब्जी को पकाना स्टार्ट करते हैं। तो सब्जी को पकाने के लिए स्टार्टिंग में आपको इसको कम आंच पे रखना होगा ताकि हमारी सब्जी पानी को, यानी कि जो हमारी सब्जी में, यानी हरी सब्जी में अक्सर पानी होता है तो जो मॉइस्चर होता है उसको छोड़ दे। इसके लिए आपको सबसे स्टार्टिंग में क्या करना है, कम आंच पे रखना है और फिर ढक के रखना है ताकि इसको जो ये हमारी सब्जियों में, हरी सब्जियों में जो पानी है उसको रिलीज़ कर दे वो। उसके बाद से हल्का सा मध्यम आंच करके इसको पका देना है। इसे पाँच मिनट टाइम लेता है, बहुत ज़्यादा नहीं लेता है। और आपको बीच-बीच में इसको आपको चलाते रहना है ताकि ये जले ना, ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर जल जाती है तो इसमें कड़वाहट आ जाती है सब्जी में, और जब ये कड़वी हो जाती है तो इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। लेकिन ऐसे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और हल्की जब ये पक जाए तो इसको इस तरह से पलटे से आपको इस तरह से अलट पलट के आपको इस तरह से मैश करना है। आप जितने अच्छे से इसको मैश करेंगे ना उतना ही अच्छा होगा। अब इसमें आपको एक बहुत ही ज़्यादा मेरा वाला जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, जिस इसको बोलते हैं आलन। आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। जो हरी सब्जियाँ होती हैं उसमें कड़वाहट ना आए उसके लिए उसमें आलन डाला जाता है। वो है, मैं डालती हूँ इसमें बेसन। जो भी हमारे यहाँ हरी सब्जियाँ होती हैं उसमें मैं बेसन ऐड करती हूँ। आप क्या इसे क्या बोलते हैं आप ज़रूर बताना, ठीक है। तो ये मैंने बेसन इसमें ऐड कर दिया है और ये बेसन ऐड करने के बाद से हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से इस तरह से मिक्स करना है कि पूरा जो बेसन है वो पूरी सब्जियों पर अच्छे से कोट हो जाए और मुश्किल से एक मिनट तक आपको पकाना है। और उसके बाद आप एंजॉय करिए अपनी डिलीशियस और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सब्जी को, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। ख़ास करके हमारी मतलब कि बॉडी में जो स्टोन होता है, शुगर होता है, हमारे जो पेट का जो कब्ज़ होता है, उसके अलावा हमारे जो स्किन जो स्किन पे बहुत ज़्यादा मतलब कि दाने वगैरह निकल आते हैं, और या फिर जैसे हम टीनेज हैं तो टीनेज में क्या होता है ना कि बच्चों के चेहरे पर मुहासे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो ये मुहासों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अक्सर करके जिनके चेहरे पर मुहासे या दान दाग धब्बे आ जाए, मतलब दाने वगैरह निकलने लगते हैं, तो वो लोग भी अगर इसे इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा इन सब्जियों को खाएंगे तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। एक बार आप इन सब्जियों को इस तरीके से बनाकर खाकर देखिए, तब आप मुझसे बताइएगा कि आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना फ़ायदा हुआ। और उसके अलावा अगर आप लोग को मेरी ये बनाई हुई सब्ज़ी पसंद आई तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग क्या कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप लोग न्यू हैं। और उसके अलावा आप लोगों को अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.